जैसा कि Taliban ने दो प्रांतीय राजधानियों पर कब्जा कर लिया है। संयुक्त राष्ट्र के दूत ने यूएनएससी को बताया है कि अफगान युद्ध एक घातक और अधिक विनाशकारी चरण में प्रवेश कर रहा है, जिसमें 1000 से अधिक नागरिक हताहत हुए हैं। Taliban शासन को उखाड़ फेंकने के उद्देश्य से अमेरिका 9/11 की घटना के बाद Afghanistan गया था। Taliban ने उस समय ओसामा बिन लादेन के नेतृत्व में अलकायदा की शरण ली थी। बिन लादेन न्यूयॉर्क में बर्बर आतंकवादी कृत्य का मास्टरमाइंड था। ओसामा बिन लादेन और कुछ अन्य आतंकवादी नेताओं को खत्म करने के अलावा उनके सैन्य उद्देश्य में यह सुनिश्चित करना शामिल था कि Afghanistan में कोई भी आतंकवादी समूह अपनी मुख्य भूमि पर फिर से हमला करने के लिए पर्याप्त मजबूत न हो। Afghanistan में शांति और विकास एक अपेक्षित परिणाम था, न कि उनका मुख्य उद्देश्य। अमेरिका ने अफगान धरती से Taliban और अन्य इस्लामी आतंकवादी संगठनों को खत्म करने की एक अव्यवहारिक सीमा तक अपने लक्ष्य को बढ़ाया। कम से कम यह महसूस किया कि सैन्य शक्ति स्वयं वहाबी विचारधारा को समाप्त नहीं कर सकती है। धार्मिक कट्टरवाद की समस्या का केवल सैन्य समाधान खोजना एक रणनीतिक गलत निर्णय था।